नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर Judiciary चैनल पे। देखो, हम लोग जो है ये मध्य प्रदेश सिविल जज के लिए लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर देख रहे थे। आज हम लोग जो है 2009 वाला क्वेश्चन पेपर देखेंगे। टोटल 100 क्वेश्चन इसमें आए थे। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। कॉन्स्टिट्यूशन का पहला क्वेश्चन है कि राज्य के राज्यपाल को कौन सा पद दिलाता है? जब राज्यपाल जो है किसी भी राज्य में नियुक्त होता है तो उसको कौन सा पद दिलाता है? तो वही देखो, यहाँ पर जो है ये जो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश होते हैं किसी भी स्टेट के, मतलब जिस स्टेट में राज्यपाल की नियुक्ति होनी है उस स्टेट के हाई हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो राज्यपाल को शपथ दिलाते हैं। अगला है, एक व्यक्ति <clears throat> जिसके मूलभूत अधिकारों का उल्लंघन होने पर उच्च न्यायालय को निवेदन कर सकता है। किस सेक्शन में ये दिया गया है, सॉरी किस आर्टिकल में है ये कि अगर किसी भी आम नागरिक के आ, मूल अधिकारों का उल्लंघन होता है तो वो हाई कोर्ट में जो है अपनी अपील कर सकता है। तो ये दिया गया है अनुच्छेद 226 में, बी आंसर होगा इसका। अगला है, निम्नलिखित में से कौन व्यक्तिगत स्वतंत्रता की संरक्षा करता है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता की संरक्षा इसमें से कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, बंदी प्रत्यक्षीकरण। यहाँ पर सही आंसर सी होगा, बंदी प्रत्यक्षीकरण। अगला है, संविधान की उद्देशिका घोषित करती है। बताना है कि संविधान की उद्देशिका में किन किन शब्दों का प्रयोग किया गया है भारत के लिए, कि भारत जो है एक समाजवादी लोकतंत्र लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, और भी है कि ये संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, एक संपूर्ण प्रभुत्व लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर फोर्थ का आंसर जो है वो ऑप्शन बी है कि भारत जो है एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। ये भारत की जो उद्देशिका है संविधान की उसमें दिया हुआ है। अगला फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संविधान का मसौदा समिति का अध्यक्ष था? मतलब कि इसमें से कौन है जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे? तो सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए होगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। अगला क्वेश्चन है सीपीसी का कि सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ इक्यावन के अंतर्गत न्यायालय को प्रदत्त शक्ति जानी जाती है। किस शक्ति को हम जो यहाँ पर न्यायालय की शक्ति मानेंगे एक सौ इक्यानवे के तहत? तो राइट आंसर यहाँ पर होगा अंतर्निहित शक्ति में, ए आप यहाँ पे सही आंसर होगा सिक्स्थ का वन। अगला है, अभिवचनों के संशोधन के लिए आवेदन किस आदेश और किस नियम के अंतर्गत पेश किए जाते हैं? अभिवचनों के संशोधन के लिए आवेदन ये दिया गया है आदेश छः नियम सात सत्रह में। अगला है, पूर्व न्याय संबंधी उपबंध सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 में कहाँ पर दिया हुआ है?
तो यहाँ पर राइट आंसर है धारा एक सौ धारा ग्यारह में। सही आंसर यहाँ पर डी है। अगला है नाइन क्वेश्चन, एक व्यक्ति अकिंचन के रूप में वाद संस्थगित कर सकता है तो उसको जाना जाएगा, हम उसको क्या बोलेंगे? तो इसको हम जो है, ये जो एक व्यक्ति जो अकिंचन यानी कि जो पुअर मैन होता है, अगर वो वाद दायर करता है तो हम उसको निर्धन व्यक्ति बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक वाद ऐसे न्यायालय में संस्थगित किया जाएगा जिसकी अधिकारिता की स्थानीय सीमाओं के भीतर आ, कोई वादी निवास करता हो, जहां संविदा करने के लिए स्टाम्प पत्र क्रय किए गए हों, या जहां कोई वादी हेतु या इसका पूरी तरह से या फिर कुछ भाग पैदा नहीं होता है, या फिर डी कि जहां वाद हेतु पूर्णता या भागता पैदा होता है। आ, मतलब उसको पता होना चाहिए कि कोई भी वाद वो या तो पूरा हो यहाँ पर या फिर थोड़ा हो, तो उससे पता चलता है। तो यहाँ पर जो सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी ही होगा। अगला है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के क्वेश्चन कि ग्यारहवा क्वेश्चन है, ऐसा करार जो अपर्याप्त व्यय से भिन्न किसी व्यक्ति के विवाह के अवरोधार्थ हो तो हम इसको क्या बोलेंगे? तो ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो है यहाँ पर ये शून्य संविदा कहलाता है, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट होगा। अगला है आ और बा आपस में विवाह करने की संविदा करते हैं, विवाह के नियत समय से पूर्व आ पागल हो जाता है, तो यहाँ पर ये संविदा क्या होगी? तो यहाँ पर ये संविदा जो है वॉइड कहलाई जाएगी। नेक्स्ट है आ अमुक कीमत पर बा को घर बेचने की पत्र द्वारा प्रस्तावना करता है, प्रस्तावना की संसूचना यहाँ पर बताना है कि कब पूरी होगी, तो ये तब पूरी हो जाएगी जब बी को वो पत्र मिलेगा। अगला है जहाँ की वह क्रम जिसमें व्यक्तिकारी व्यक्तिकारी वचनों का पालन किया जाना है, संविदा द्वारा अभिव्यक्त नियत हो वहाँ उनका पालन उसी क्रम में किया जाएगा, और जहाँ की वह क्रम संविदा द्वारा अभिव्यक्त नियत ना हो तो उसका पालन किया जाएगा। आपको बताना है कि फिल इन the blank जो है इसमें क्या आएगा। फोर्टीन्थ का आंसर जो है यहाँ पर यह है कि उस क्रम से जो संव्यवहार की प्रकृति द्वारा अपेक्षित है, ये इसका राइट आंसर है। फिफ्टीन क्वेश्चन है कि बा के लिए लोक सेवा में नियोजन अभिप्राप्त करने का वचन आ देता है और आ को बा एक हज़ार रुपये देने का वचन देता है। आ और वा के मध्य यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ये कैसा माना जाएगा? तो फिफ्टींथ का आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी है कि ऐसा कॉन्ट्रैक्ट वॉइड होगा। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन देखते हैं कि एक व्यक्ति जो किसी अन्य की ओर से कोई कार्य करने के लिए या आ, पर व्यक्तियों से व्यवहारों में किसी अन्य का प्रतिनिधित्व करने के लिए नियोजित कहलाता है, हम उसको क्या बोलते हैं? तो इसको हम जो अभिकर्ता कहते हैं। सी है यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट है बीमा, बताना है जो बीमा होता है किसी भी कंपनी द्वारा किया जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? बीमा ये जो है समाश्रित संविदा में आता है। एविडेंस एक्ट के क्वेश्चन है कि मूल से बनाई गई या तुलना की गई प्रतियां क्या होती है? मूल से जो मतलब ओरिजिनल कॉपी है, अगर उससे कोई भी कॉपी बनाई जाती है या तुलना की जाती है तो हम उसको क्या बोलेंगे? तो ये जो है द्वितीयक साक्ष्य में आते हैं। नेक्स्ट है, क्या किसी अपराधी ने के अभियुक्त व्यक्ति द्वारा, यानी कि अभिरक्षा में ना हो वो अभियुक्त, पुलिस ऑफिसर से की गई स्वीकृति, संस्वीकृति उसके विरुद्ध साबित की जा सकती है और साक्ष्य में बताना कि क्या वो ग्राह्य है या नहीं। तो यहाँ पर जो है ये ग्राह्य नहीं होती है, मतलब पुलिस ऑफिसर से दिया गया कन्फेशन ये ग्राह्य नहीं होता है एविडेंस एक्ट में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अनुसूत्र, ये जो हेयर्स एविडेंस होते हैं इसके नियम का अपवाद इसमें से कौन सा नहीं है? तो इसके जो नियम का अपवाद है, ये जो चिकित्सा विशेषज्ञ की राय है ये इसका अपवाद है, बाकी सब के अपवाद नहीं है। मृत्युकालिक कथन, संबंधित तथ्य और कर्म जिसको रेजिस्ट बोलते हैं, और संस्कृति। तो ट्वेंटी का आंसर जो है यहाँ पर ये ऑप्शन सी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी वन क्वेश्चन, आप पर रेल के बिना टिकट यात्रा करने का आरोप है, यह साबित करने का भार किस पर है कि टिकट किस टिकट था? तो ये देखिए, ये खुद अभियोजन पर, खुद सॉरी खुद ही अभियुक्त पर, इसको हम अभियुक्त बोलेंगे, खुद अभियुक्त पर इसका भार था। अगला है एमपीएलआरसी के क्वेश्चन कि मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की परिभाषा के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राजस्व अधिकारी इसमें से नहीं है? कौन राजस्व अधिकारी नहीं है? तो यहाँ पर अध्यक्ष राजस्व मंडल ये अधिकारी नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता के अंतर्गत राजस्व मंडल द्वारा पुनरीक्षण की शक्तियों का प्रयोग किस सेक्शन के अंतर्गत किया गया है? तो ट्वेंटी थ्री का आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी होगा, धारा पचास में। नेक्स्ट है कि एक भूस्वामी अपनी कृषि भूमि को अपने जीवन काल के दौरान अपने विधिक वा, वारिसों में विभाजित करने की मांग का आवेदन किसको कर सकता है? तो यहाँ पर ये कर सकता है तहसीलदार से आवेदन। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता के अंतर्गत नियुक्त पटल इसका निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य नहीं है? ट्वेंटी फिफ्थ का आंसर क्या होगा यहाँ पर? यह है भू अभिलेख रखना, इनका कर्तव्य नहीं है। बाकी तीनों की भू राजस्व संग्रहित कर ग्राम कोष जमा करना ये है, अपने ग्राम की स्थिति के बारे में रिपोर्ट देना ये भी कर्तव्य है, और बंजर भूमि, लोकपथ तथा सड़कों पर अतिक्रमण को रोकना, ठीक है। बाकी जो है भू अभिलेख रखना ये जो है मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता के अंतर्गत नियुक्त जो पटेल होता है उसका कर्तव्य नहीं होता।
ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा उनतीस के अंतर्गत राजस्व मामला एक जिले से अन्य जिले के आंतरित करने के लिए कौन सक्षम है? एक जिले से दूसरे जिले में अगर कोई मामला अंतरित करना है तो मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा उनतीस के अंतर्गत कौन जो है इस मामले को अंतरित करेगा? ट्वेंटी सिक्स का आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन बी, राजस्व मंडल। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है कि यदि किसी भू स्वामी को भूमि के विधिक से सम्यक अनुक्रम में बेकब्जा ना करके अन्यथा बेकब्जा कर दिया गया हो तो कौन कब्जा वापस दिलाने का आदेश दे सकता है? मतलब ये बताया है कि यदि कोई भी भूस्वामी अपनी भूमि को अपनी भूमि से सम्यक अनुक्रम में उसको बेकब्जा कर दिया गया है और अगर उसको वापस कब्जा दिलाना है तो इसमें से कौन अपनी ज़मीन पर उसको भूस्वामी को कब्जा दिलाएगा? ट्वेंटी सेवन का आंसर जो है यहाँ पर होगा ऑप्शन ए, जो तहसीलदार है वो कब्जा दिलाने का आदेश करेगा। अगला है ट्वेंटी एट क्वेश्चन, ग्राम का वाजिब उल अर्ज ये हम किसको बोलते हैं? तो ये बोला जाता है उपखंड अधिकारी को। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक विषय जिसके लिए निस्तार पत्रक के उपबंध नहीं होते वे निबंधन तथा शर्तें जिन पर की। ऑप्शन ए है कि ग्राम में पशुओं को चराने की अनुज्ञा दी जाती है, बी है मछली पकड़ने का अधिकार कोई निवासी अभिप्राप्त कर सकता है, सी है लकड़ी इमारत या फिर लकड़ी या ईंधन कोई निवास अभिप्राप्त कर सकता है, और घा है कि मोरम कंकड़ या रेत कोई निवासी अभिप्राप्त कर सकता है। तो यहाँ पर ट्वेंटी नाइन का आंसर जो है, ट्वेंटी नाइन का आंसर ऑप्शन बी होगा कि इसमें से जो कौन है जो निस्तार पत्रक के उपबंध नहीं होता वे निबंध तथा शर्त पर कि मछली पकड़ने का अधिकार कोई निवास प्राप्त कर सकता है। बी आंसर यहाँ पर सही होगा। अगला है संहिता में परिभाषा नहीं है, इस संहिता में जो है किसकी परिभाषा नहीं दी हुई है? तो जलोढ़ जो है इसकी परिभाषा संहिता के अंदर नहीं बताई गई। अगला है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के क्वेश्चन, वृद्धनिष्ठ अनुतोष अधिनियम के अंतर्गत उपबंधित अनुदोष बताना है क्या होता है। तो यही इसका सही आंसर है कि वे विकिक, ये जो है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए थर्टी वन का। अगला है थर्टी टू क्वेश्चन, संविदा के वृद्धनिष्ठ अनुपालन के बाद में वादी अनुतोष केवल तभी पा सकता है यदि वह स्थापित कर देता है यदि वह स्थापित कर देता है कि वह उसके संविदा के भाग का पालन करने के लिए तैयार और रजामंद था। तो यहाँ पर राइट आंसर बी होगा। अगला है कि सही कथन बताना है आपको, वृद्धिनिष्ठ अनुतोष पालन किया जा सकता है व्यक्तिगत सिविल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए, ना कि दंड विधि के प्रवर्तन के लिए, दंड विधि के प्रवर्तन के लिए, ना कि सिविल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए, केवल दंडिक प्रवर्तन के लिए दंडिक विधि में, या फिर सिविल अधिकारों और दंडिक विधि के प्रवर्तन दोनों के लिए। तो थर्टी थ्री का आंसर जो है ऑप्शन ए होगा कि जो वृद्धनिष्ठ अनुतोष अधिनियम होता है वो व्यक्तिगत सिविल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए होता है, ना कि दंडिक विधि के प्रवर्तन के लिए।
अगला है वृद्धनिष्ठ अनुतोष अधिनियम की धारा छः के अंतर्गत कोई भी वाद कब्जे के प्रत्युत्तर के लिए फिल इन the blank संस्थगित नहीं किया जाएगा। इसमें से किसके द्वारा सेक्शन सिक्स में बताया गया है कि संस्थगित नहीं किया जाएगा? तो थर्टी फोर का आंसर यहाँ पे सरकार के विरुद्ध है, सरकार के विरुद्ध जो है ये नहीं किया जाएगा ट्रांसफ़र। अगला है अस्थायी व्यादेश के संबंध में गलत कथन का पता लगाना है आपको। अस्थायी व्यादेश के बारे में इसमें से क्या गलत दिया हुआ है? निवारक अनुतोष न्यायालय के विवेक अनुसार अनुदत्त किया जाता है, वृद्धनिष्ठ समय तक या न्यायालय के अग्रिम आदेश तक बना रहेगा, सीपीसी द्वारा विनियत विनियमित होता है, या फिर कि वाद के किसी भी प्रक्रम पर प्रदत्त नहीं किया जाएगा। थर्टी फिफ्थ का आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी है कि ये वाद के किसी भी प्रक्रम पर प्रदत्त नहीं किया जाएगा। अगला है थर्टी सिक्स क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस दशा में न्यायालय द्वारा संविदा का वृद्धनिष्ठ पालन प्रवर्तित नहीं किया जा सकता? यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा थर्टी सिक्स का? तो ये है ऑप्शन सी राइट आंसर कि जहाँ संविदा के अपालन के लिए धन के रूप में प्रतिगत यथा योग्य अनुतोष पहुँचाता हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन, अधिनियम की धारा चौदह के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी संविदा वृद्धनिष्ठ प्रवर्तित नहीं कराई जा सकती? थर्टी सेवन का आंसर यहाँ पर क्या होगा? थर्टी सेवन का आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो ये है ऑप्शन सी कि संविदा जो अपनी प्रकृति से पर्यावरणीय हो तो इसको धारा चौदह के अंतर्गत संविदा वृद्धनिष्ठ ये जो है परिवर्तित नहीं कराई जाएगी। बाकी तीनों इसमें देख लेना। अगला क्वेश्चन है कि ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के क्वेश्चन है कि टीपीए की धारा तीन में परिभाषित लिखत से क्या मतलब है, लिखत से क्या अभिप्राय है? तो लिखत जो है एक अवसीयती लिखत है। नेक्स्ट है, जहाँ की संपत्ति अंतरण से उस संपत्ति में किसी व्यक्ति के पक्ष में हित वृद्धनिष्ठ अभिनिश्चित घटना से घटित होने पर ही प्रभावी होने के लिए सृष्ट किया गया हो तो ऐसा अंतरण क्या कहलाया जाएगा? ऐसा अंतरण को हम लोग जो है समाश्रित अंतरण बोलते हैं। नेक्स्ट है, संपत्ति अंतरण अधिनियम समावेश करता है किसका? संपत्ति अंतरण जो है ये चल और अचल दोनों ही संपत्ति का समावेश करता है। फोर्टी वन क्वेश्चन है, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत किसी तथ्य की किसी व्यक्ति को सूचना है तो वह क्या कहा जाता है? अ, वह तब तक कहा जाएगा जब तक वह वास्तव में उस तथ्य को जानता हो, तथ्य के बारे में उसे ज्ञान हो, युक्तियुक्त मामले में तथ्य का ज्ञान हो सकता है, या तथ्य के बारे में वह पूरी तरह से अनभिज्ञ था, अनभिज्ञ नहीं है। तो फोर्टी वन का आंसर जो है यहाँ पर होगा ऑप्शन ए, वह तथ्य के बारे में जानता है। फोर्टी टू क्वेश्चन है, हक विलेख के निक्षेप द्वारा बंधक को क्या कहा जाता है? जो हक विलेख के निक्षेप द्वारा बंधक होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं?
उसको हम सामयिक बंधक बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुयोज्य दावा इसमें से नहीं है? अनुयोज्य दावे का एक क्वेश्चन जरूर बनता है। तो इसमें भविष्य निधि खाते का अधिकार जो है ये कोई अनु-, अनुयोज्य दावा नहीं है। इसके अलावा बाकी तीनों जो है ये अनुयोज्य दावे हैं। अगला प्रश्न है, ऋण के पुनर्भुगतान के लिए प्रतिभूति के तौर पर निम्नलिखित में से किसको परिभाषित किया गया है? फोर्टी फोर्थ का आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, बंधक। अगला है एमपी अकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट। यदि एक भूस्वामी मध्य प्रदेश नियंत्रण अधिनियम की धारा 38 की उपधारा 1 के उपबंध का उल्लंघन करता है तो वह कारावास जिसकी अवधि कितने वर्ष तक की हो सकेगी उससे दंडनीय होगा। ये देखिए यहाँ पर 3 वर्ष तक के लिए। अगला है, अनिवासी उद्देश्य के लिए सद्भावना पूर्वक आवश्यकता के आधार पर अभिधारी के निष्पादन का वाद, निष्पादन का वाद मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम की धारा किस सेक्शन में इसको समाविष्ट किया गया है? 52 का आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी होगा, घा का बारह वन एफ। नेक्स्ट है, भूस्वामी की वास्तविक आवश्यकता के आधार पर अभिधारी की बेदखली के लिए विशेष उपबंध जो मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम के अधीन अध्याय तीन ए में लागू होते हैं। 53 का आंसर यहाँ पर क्या होगा? ये है कि कोई विधवा या फिर विच्छिन्न विवाह पत्नी। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश भू स्थान नियंत्रण अधिनियम 1961 लागू नहीं होगा। ये कहाँ पर लागू नहीं होगा? तो ये ऐसे स्थान पर जो कि सरकार की संपत्ति हो वहाँ पर ये लागू नहीं होता, बाकी सब पर लागू होगा। नेक्स्ट है पचपन क्वेश्चन, धारा बारह एक ई अथवा बारह वन एफ में वृद्धिनिष्ठ आधार पर अभिधारी की बेदखली के लिए कोई वाद तब तक चलने योग्य नहीं है जब तक कि ऐसे अर्जन की तारीख से कितने वर्ष तक की कालावधि ना बीत गई हो। यहाँ 55 का आंसर यहाँ पर ऑप्शन ये होगा कि एक वर्ष तक का समय ना बीत गया हो। अगला है, मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम 1961 के अधीन किए गए भाड़ा नियंत्रण प्राधिकरण प्राधिकारी के प्रत्येक आदेश की अपील कहाँ पर की जाएगी? जिला कलेक्टर होता है, जिला न्यायाधीश, वहाँ पर अपील की जाएगी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कृत्य अभिधारी की बेदखली का आधार नहीं बन सकता? 57 का आंसर क्या होगा? ये है अतिधारण। अगला है सीआरपीसी क्वेश्चन है, दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ सेवेंटी, नाइनटीन सेवेंटी थ्री की धारा फोर थर्टी एट के अधीन अग्रिम जमानत से क्या मतलब है? अग्रिम जमानत का मतलब क्या होता है कि एक व्यक्ति को गिरफ्तार करने के पूर्व या गिरफ्तारी की आशंका पर भी जमानत पर जो है छोड़ दिया जाता है, इसको हम अग्रिम जमानत बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 482 के अंतर्गत अंतर्निहित शक्तियों का प्रयोग किस मजिस्ट्रेट के द्वारा किया जाएगा? 59 का आंसर जो है वो यहाँ पर ऑप्शन सी आएगा, उच्च न्यायालय के द्वारा। अगला है, संज्ञेय अपराध के लिए किए जाने से संबंधित इतला पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी द्वारा दंड प्रक्रिया संहिता 1973 के अधीन उपबंध के अंतर्गत अभिलिखित की जाती है। तो 60 का आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, 154। नेक्स्ट है सीआरपीसी की धारा 125 के अधीन भरण पोषण के लिए हकदार यहाँ पर कौन नहीं होता? 61 का आंसर है कि जो विच्छिन्न विवाह पत्नी जिसने पुनर्विवाह कर लिया हो तो उसको भरण पोषण नहीं मिलता। अगला है, प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट का न्यायालय दंडादेश दे सकता है। प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट का जो न्यायालय है वो दंड दे सकता है तीन वर्ष से अनाधिक कारावास का और दस हजार रुपये से अनाधिक के जुर्माने का। अगला प्रश्न है, खतरनाक आयुधों और साधनों द्वारा स्वेच्छा घोर उपति कारित करने का अपराध भारतीय दंड संहिता की धारा 326 में उपबंध बताया गया है। तो बताना है कि ये कैसा अपराध है। तो यहाँ पर 63 का आंसर यहाँ पर होगा, ये एक असमनीय अपराध है, असमनीय है। अगला, एक मृत्यु समीक्षा रिपोर्ट में अंतर्विष्ट होना चाहिए। एक मृत्यु समीक्षा रिपोर्ट जो होती है उसमें क्या अंतर्विष्ट होना चाहिए? यहाँ पर जो है मृत्यु के दृश्यमान का कारण पता होना चाहिए। 65 क्वेश्चन है, यदि मजिस्ट्रेट को यह प्रतीत होता है कि वह अपराध जिसका परिवाद किया गया है अन्यथा सेशन न्यायालय द्वारा विचारणीय है, तो वह संहिता की धारा 202 के अंतर्गत अभियुक्त के विरुद्ध आदेशिका में जारी किए जाने की मुलतवी कर सकता है। ये कहाँ करेगा? 65 का आंसर ऑप्शन सी होगा कि परिवादी से अपने सभी साक्षियों को पेश करने की उपेक्षा करेगा और उनकी शपथ पर परीक्षा कराएगा। आईपीसी के क्वेश्चन है यहाँ से कि एक व्यक्ति स्वयं कोई अपराध कारित नहीं करता, वह अन्य व्यक्ति की मदद या सहायता करता है, वह दोषी होगा। किसका यहाँ पर वो दोषी होता है? तो देखिए ये दुष्प्रेरण का दोषी होता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता में हत्या को परिभाषित किया गया है कहाँ पर? हत्या की डेफिनेशन कहाँ है? तो धारा 300 में है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन संहिता की धारा 21 के अंतर्गत लोक सेवक नहीं है? धारा 21 में लोक सेवक की परिभाषा है और उसमें जो है विधायक और विश्वविद्यालय का परीक्षक, ये दोनों ही लोक सेवक के डेफिनेशन में नहीं आते। 68 का आंसर यहाँ पर सी और डी दोनों है। अगला है, एक विवाहित पुरुष जारकर्म के अपराध का दोषी है यदि वह मैथुन करेगा किसी अन्य स्त्री के साथ में, तो यहाँ पर यह है कि विवाहित स्त्री के साथ उसकी पत्नी के सिवाय, मतलब किसी अपनी पत्नी से अलग किसी और के साथ में करेगा तो वो जारकर्म का अपराध करेगा। ये अब तो इसको अमेंडमेंट कर दिया गया है इसमें, अब ये असंवैधानिक है। अगला है, किसी स्त्री के पति या पति के नातेदार द्वारा उसके प्रति क्रूरता की परिभाषा आईपीसी में कहाँ दी गई है?
ये दी गई है भारतीय दंड संहिता की धारा 498 ए में। आगे जीके के कुछ क्वेश्चन है। भारत के पहचान प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? जीके का उस टाइम का करंट का क्वेश्चन था ये, क्योंकि हम 2009 का पेपर देख रहे हैं, हम इसको स्किप कर देते हैं। अगला क्वेश्चन भी हम इसको छोड़ देते हैं, ये भी करंट का क्वेश्चन था। अगला है, रेल का सबसे बड़ा नेटवर्क विश्व में किस देश में है? ये सबसे बड़ा रेल नेटवर्क अमेरिका में है। अगला है, भारत के केंद्रीय विधि मंत्री कौन है? आ, ये करंट का क्वेश्चन था। अगला है, स्वर्गीय सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के राष्ट्रपति, इनका जन्म जन्मदिन जो है किस रूप में मनाया जाता है? इस दिन हम जो है शिक्षक दिवस के रूप में इनका जन्मदिन मनाते हैं। बी आंसर होगा। अगला है तिरुपति, ये कहाँ पर है? देखिए तिरुपति बालाजी नाथ, ये तो मंदिर है बहुत फेमस, तो ये आंध्र प्रदेश में है। अगला है Kanha national park. Kanha national park ये मध्य प्रदेश में है और मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश के मांडला में है। अगला है नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? नर्मदा नदी ये अमरकंटक से निकलती है। 1930 में गांधी जी ने डांडी यात्रा प्रारंभ की थी, किस चीज़ के लिए? तो ये नमक पर जो कर लगाया जाता है उसके विरोध में इन्होंने ये नमक कानून तोड़ा था। 1930 में डांडी यात्रा स्टार्ट की थी। 79 का आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन है 80 क्वेश्चन कि सत्य के साथ मेरे प्रयोग, ये बुक किसकी थी? इस बुक के लेखक कौन थे? ये थे गांधी जी, सत्य के साथ मेरे प्रयोग। अगला है नासा से क्या मतलब है? नासा की फुल फॉर्म पूछी है यहाँ पर, तो इसका फुल फॉर्म है national national aeronautic and space administration. अगला है I S O nine thousand, इसका मतलब क्या होता है? आपने देखा हो I S O mark लगा होता है सब चीज़ों पर जो हम खरीदते हैं, तो इसका मतलब होता है व्यापार तकनीकी से है। अगला है महात्मा गांधी पर फिल्म का निर्माण निम्नलिखित में से किसने किया है? महात्मा गांधी पर फिल्म का निर्माण ये किया गया था रिचर्ड एटनबरो के द्वारा। अगला है विधि दिवस किस दिन मनाया जाता है? विधि दिवस ये मनाया जाता है हमेशा 26 नवंबर को, जिस दिन संविधान जो है हमारा अपना लिया गया था। 85 क्वेश्चन है, देश का सबसे लंबा समुद्री सेतु कहाँ है? भारत का सबसे लंबा समुद्री सेतु कहाँ पर है? ये है बांद्रा वर्ली सी लिंक, मुंबई। अगला है डॉक्टर राजेंद्र पचौरी, ये कौन है? उस टाइम पे करंट में रहे होंगे, ये पर्यावरणविद है। अगला है डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक जवाहरलाल नेहरू। अगला है डीएनए क्या होता है? डीएनए इसकी फुल फॉर्म बतानी है। डीएनए का मतलब होता है डी ऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। अगला है एमएसएम एस एम एस इसका मतलब क्या है? इसकी फुल फॉर्म बतानी है। एटी नाइन का आंसर है शॉर्ट मैसेजिंग सर्विसेज। एटी नाइन का आंसर बी होगा, शॉर्ट मैसेजिंग सर्विसेज। अगला है पद्म भूषण अवार्ड किस लिए दिए जाते हैं? मैंने पद्म भूषण की तो वीडियो बता दी आपको, करंट के किस किस को मिला है, कौन कौन सा अवार्ड, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री तीनों बता दिए। तो ये दिया जाता है नागरिकों को दिया जाता है, नागरिक पुरस्कार कहते हैं इनको। नाइन्टी वन क्वेश्चन है, किस शहर को सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है? ये है कलकत्ता। नाइन्टी टू क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। करंट का क्वेश्चन है, आप इस टाइम के देख लेना। अगला है वर्ष 2009 में आयोजित, करंट का क्वेश्चन हम इसको स्किप कर देते हैं। एक क्वेश्चन खेल का भी देखिए इसमें पूछा गया है। अगला है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? उच्च न्यायालय में जो न्यायाधीश है उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो ये भारत के जो राष्ट्रपति हैं उनके द्वारा नियुक्ति की जाती है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन जीव भारत के राष्ट्रीय संप्रतीक में नहीं दिखाई देता है? इसमें से कौन है जो भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है उसमें नहीं है? तो ये जो है हाथी इसमें नहीं है। अगला है छत्तीसगढ़ का मात्र राज्य कौन है? तो मध्य प्रदेश है, क्योंकि छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हुआ था। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ कहाँ पर है? ये भी मैंने आपको एक वीडियो में बता रख दिया है, उच्च न्यायालय और उनकी खंडपीठ और उनकी मुख्य पीठ कहाँ कहाँ पर है और किस वर्ष उस उच्च न्यायालय का स्थापना हुई थी, मैंने आपको सब बताया ये एक वीडियो में, आप देख लेना उसको। नाइन्टी सेवन का आंसर जो ऑप्शन ए है, जबलपुर में है। नाइन्टी एट क्वेश्चन है, नाइन्टी सेवन का आंसर जो है जबलपुर, ठीक है। नाइन्टी एट है, मध्य प्रदेश राज्य में कितने सिविल जिले हैं? ये फिफ्टी है यहाँ पर। अगला है नाइन्टी नाइन क्वेश्चन, बर्लिन में आयोजित दो हज़ार नौ करंट का क्वेश्चन है, इसको हम छोड़ देते हैं। हंड्रेड क्वेश्चन है, वित्त मंत्री के आयकर अधिनियम को किसके द्वारा पुनर्स्थापित करने का प्रस्ताव किया गया? ये भी करंट का क्वेश्चन है, तो इसको भी हम स्किप कर देते हैं, देख लेते हैं। वैसे इसका ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन डी है, डायरेक्ट टैक्सेस कोड के द्वारा। तो देखो अपन ने जो है ये एमपी सिविल जज का 2009 वाला पेपर हमने देख लिया है। इसके बाद हम जो है 2010 वाला क्वेश्चन पेपर भी देख लेंगे। पेपर अब आने वाला है, वीडियो शेयर कर देना दोस्तों के साथ में, अच्छी लगी हो लाइक कर देना। Thank you.